Hello friends, Foundations of R software के कोर्स में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। अब आपको याद होगा कि हमने अपने पिछले कई लेक्चर्स में आर के अंदर हम किस तरह से अपने कैलकुलेशंस, कंप्यूटेशंस करते हैं, उसमें हमारे स्केलर्स, डेटा वेक्टर्स और बिल्ट इन फंक्शन के साथ में हमारे किस तरीके के मैथमेटिकल ऑपरेशंस होते हैं, इसके बारे में समझने की कोशिश करी थी। अब उसी रास्ते पर हम और आगे बढ़ते हैं और आज हम मैट्रिक्स के बारे में समझने की कोशिश करते हैं। आप सभी को पता होगा कि मैट्रिक्स भी के जो हमारे ऑपरेशंस होते हैं, मैथमेटिकल ऑपरेशंस होते हैं, वो हमारे बाकी जो एडिशन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन इत्यादि से अलग होते हैं और मैट्रिक्स ऑपरेशन करने के हमारे नियम भी अलग होते हैं। अब सवाल ये आता है कि इस मैट्रिक्स थ्योरी को हम या इन मैट्रिसेस को हम अपने आर सॉफ्टवेयर में किस प्रकार से हैंडल करें। उसके पहले सवाल आता है कि इन मैट्रिक्स को हम क्यों यहाँ पे हैंडल करना चाहते हैं। तो देखिए, आर सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल तो आपको आगे कहीं एप्लीकेशन में करना है ना, चाहे वो स्टैटिस्टिक्स हो या वो बाकी आपके कोई सब्जेक्ट हो। आप, आप, आप अगर हमसे पूछेंगे तो सांख्यिकी में हमारा मैट्रिक्स थ्योरी का बहुत उपयोग होता है और जो हमारी एनालिसिस होती है उसके अंदर इनपुट और आउटपुट दोनों हमारे मैट्रिक्स फॉर्मेट में हो सकते हैं। अब अगर हमको मैट्रिक्स के बारे में नहीं पता है और अगर हम अपने उस मैट्रिक्स के इनपुट या आउटपुट से किसी पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन को बाहर एक्सट्रैक्ट करना चाहते हैं तो वह कैसे किया जाए, वो हम, वो तो हम कर ही नहीं सकते हैं। इसलिए हमारे लिए इस मैट्रिक्स थ्योरी को आर सॉफ्टवेयर में समझना बहुत आवश्यक है। दूसरी बात, जब हम मैट्रिक्स थ्योरी की बात करते हैं तो हमारे पास यहाँ पे बहुत सारे ऑपरेशंस होते हैं, addition, subtraction, multiplication, inverse, eigen value, transpose इत्यादि। अब उतने सारे ऑपरेशंस को तो मैं आपको यहाँ पे नहीं बताऊंगा, लेकिन जो हमारे पॉपुलर और कॉमन ऑपरेशंस होते हैं उनके बारे में मैं आपको यहाँ पर बताने की कोशिश करूँगा। हो सकता है कि उसमें से कुछ ऑपरेशंस ऐसे हों जो आपको मालूम है और जो आपको ना मालूम हो। तो मेरी जो कोशिश ये है कि मैं मैट्रिक्स थ्योरी की बहुत ही एलिमेंट्री नॉलेज को इस्तेमाल करते हुए उस इंफॉर्मेशन को आर में कैसे इम्प्लीमेंट किया जाए उसके बारे में मैं यहाँ पे बात करने की कोशिश करूँगा।
तो चलिए हम इस लेक्चर की शुरुआत करते हैं। इस लेक्चर में हम आपको मैट्रिक्स के बारे में बहुत ही एलिमेंट्री इंफॉर्मेशन देंगे और आगे आने वाले कई लेक्चर्स में हम आपको भिन्न भिन्न तरीके के मैट्रिक्स ऑपरेशन के बारे में बताते जाएँगे। तो चलिए हम इस लेक्चर की शुरुआत करते हैं। अब ये तो आपको पता ही है कि मैट्रिक्स जो थ्योरी होती है और जो से मैट्रिसेस होती हैं वो हमारे कैलकुलेशन में बहुत ही आवश्यक होती हैं और आर सॉफ्टवेयर के अंदर मैट्रिक्स भी हमारा एक ऑब्जेक्ट की तरह होता है। मैट्रिक्स होती क्या है? मैट्रिक्स एक आयताकार अरे होता है जहाँ पर हम अपने न्यूमेरिकल वैल्यूज़ को रोज़ और कॉलम्स में अरेंज करते हैं। रोज़ कैसी होती हैं? ऐसे करके, और कॉलम्स ऐसे वर्टिकल होते हैं। तो अगर हम कोई यहाँ पर ऐसी लिखते हैं कि ये हमारी मैट्रिक्स है तो ये हमारी पहली रो है, ये हमारी दूसरी रो है, उसी तरीके से करके हमारी यहाँ पे पी रोज़ हो सकती हैं। और उसी तरह से अगर हम कॉलम की बात करते हैं तो हमारे यहाँ पे पहला कॉलम हो सकता है, दूसरा कॉलम हो सकता है, उसी तरीके से हमारे पास यहाँ पर मान लीजिए कि एन कॉलम हो सकते हैं। तो ये जो मैट्रिक्स होता है ये हमारी वैल्यूज़ का एक आयताकार अरे होता है जिसमें हम वैल्यूज़ को पी रोज़ और एन कॉलम्स में अरेंज करने की कोशिश करते हैं। अब अगर आप कोई भी मैट्रिक्स थ्योरी की किताब को देखेंगे तो उस बुक के अंदर अगर हमको किसी मैट्रिक्स के किसी एलिमेंट को को अगर लिखना है तो हम ऐसे लिखते हैं x और सबस्क्रिप्ट में आई जे। मैट्रिक्स के अंदर जो भी हमारी वैल्यूज़ होती हैं उनको हम उस मैट्रिक्स के एलिमेंट कहते हैं और हर एक एलिमेंट का एक एड्रेस होता है और वह एड्रेस उस मैट्रिक्स की रो और कॉलम के द्वारा बताया जाता है। तो इसीलिए अगर हम किसी मैट्रिक्स को का जो एलिमेंट है, कोई मैट्रिक्स हमारी है एक्स, उसका एलिमेंट अगर हमारा आई जे के फॉर्म में अगर हम ऐसे लिखते हैं तो अगर हमारे पास जो एन रोज़ हैं या या हमारे पास अगर एन कॉलम्स हैं, उसी के अनुसार हम इसमें आई और जे की वैल्यू को लेते हैं। तो चलिए यहाँ पर हम मान लेते हैं कि आई की वैल्यू हमारी एक से एन के बीच में हो सकती है और जे की वैल्यू हमारी एक से ई के बीच में हो सकती है। अब ये तो हमारा हो गया कि जिस तरीके से हम बुक के अंदर अपना सिंबल लिखते हैं। अगर इसी चीज़ को मुझे अगर अपने प्रोग्रामिंग के फॉर्म में किया जाता है तो इसको हम कुछ ऐसे लिखते हैं, x और स्क्वायर ब्रैकेट में i और j लिख देते हैं। I में ये कुछ ऐसा होता है कि पहली वैल्यू पे जो हमारी रो की संख्या आएगी और और एक कॉमा लगाने के बाद में दूसरी वैल्यू हमारी कॉलम की संख्या आएगी।
तो ये हमारा एक प्रोग्राम का वर्जन होता है। अब जो हमारे एक्स के अंदर जो हमारे एलिमेंट्स होते हैं, किसी मैट्रिक्स के एलिमेंट्स होते हैं, वो हमारे न्यूमेरिकल भी हो सकते हैं, कोई स्ट्रिंग भी हो सकते हैं, करेक्टर भी हो सकते हैं। लेकिन Mathematics में यूजुअली हम जिस जिस तरह की मैट्रिक्स को हम को हम हैंडल करते हैं, यूजुअली हम न्यूमेरिकल वैल्यूज़ में हमारा इंटरेस्ट ज़्यादा होता है, जहाँ पर हमारी जो उनकी न्यूमेरिकल वैल्यूज़ हैं वो एक रियल नंबर्स होती हैं। तो हम भी यहाँ पर अभी उसी तरह की मैट्रिक्स लेंगे जहाँ पर हमारे पास उसके एलिमेंट्स कुछ रियल नंबर्स हैं। अब जो अगला सवाल आता है वह यह है कि आर के अंदर हम मैट्रिक्स को किस तरीके से डिफाइन करें। अब देखिए, अगर आपको कोई भी अगर एक मैट्रिक्स डिफाइन करनी है तो उसके लिए आपको क्या-क्या इंग्रेडिएंट चाहिए। सबसे पहले आपको नंबर ऑफ रोज़ मालूम होना चाहिए, उसके साथ में आपको नंबर ऑफ कॉलम्स मालूम होना चाहिए, अर्थात कि उस मैट्रिक्स में कितनी रो हैं और कितनी कॉलम हैं। और साथ ही साथ उन रोज़ और उन कॉलम्स में जो जिन वैल्यूज़ को एंटर करना है वह डेटा आपको मालूम होना चाहिए। इसका मतलब ये है कि किसी मैट्रिक्स को डिफाइन करने के लिए हमको इन तीन अवयवों की आवश्यकता पड़ेगी। अब आर में मैट्रिक्स को डिफाइन करने का हमारा कमांड होता है M A T R I X matrix, और उसके बाद देखिए हम इस पैरेंथेसिस के अंदर हम अपने रोज़ की संख्या, कॉलम की संख्या और जिस डेटा को एंटर करना है उसकी इंफॉर्मेशन देने की कोशिश करते हैं। अब अगर मुझको मैट्रिक्स में ये बताना है कि इस मैट्रिक्स में जो नंबर ऑफ़ रोज़ होंगी वो होंगी चार, इसको डिफाइन करने के लिए हमारा कमांड होता है होता है N row, N R O W, और ये हमको दिखाता है नंबर ऑफ़ रोज़, अर्थात रोज़ की संख्या। और उसी तरीके से हमारे पास उस मैट्रिक्स में कितने कॉलम होंगे उसकी संख्या को इंडिकेट करने के लिए हमारा कमांड होता है N col, N C O L, और ये हमको नंबर ऑफ कॉलम्स के बारे में बताता है। तो जैसे मैंने यहाँ पे लिखा हुआ एन रो इक्वल टू फोर और एन कॉल इक्वल टू दो, इसका मतलब कि हम एक ऐसी मैट्रिक्स डिफाइन करना चाहते हैं जहाँ पर हमारे पास चार रोज़ होंगी ऐसे और इसमें से दो कॉलम्स होंगे। अब जब किसी भी मैट्रिक्स में चार रोज़ और दो कॉलम्स होंगे तो उसमें से हम जिन वैल्यूज़ को अरेंज करना चाहते हैं उनकी संख्या कितनी होगी, ये होगी फोर इंटू टू अर्थात आठ। तो हमने क्या कह दिया कि जिस वैल्यूज़ को हमको अपने मैट्रिक्स में देनी है उसको मैंने एक नए पैरामीटर के थ्रू डिफाइन कर दिया और उस पैरामीटर का नाम दे दिया मैंने डी ए टी ए डेटा, और उसके आगे हमने लिख दिया डेटा इक्वल टू जैसे C one two three four five six seven eight. अब देखिए जो हमने इस डेटा को यहाँ पे डेटा वेक्टर के फॉर्मेट में दिया हुआ है। इसकी जगह आप यहाँ पे बहुत भी हम, हमारे और जो डेटा इनपुट करने के तरीके होते हैं उनको भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप डेटा वेक्टर को ले सकते हैं, आप उनको सीक्वेंस के फॉर्म में दे सकते हैं इत्यादि। इन कॉन्सेप्ट के बारे में अभी हमने नहीं बात करी, इसलिए हम यहाँ पर एक बहुत ही साधारण सा उदाहरण ले रहे हैं जिससे कि आपको समझ में आ जाए, और बाद में जब आपको बाकी चीज़ों के बारे में पता चल जाएगा आप उनको यहाँ पे डायरेक्टली इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब हम देखिए x को डिफाइन करते हैं एक मैट्रिक्स जिसमें हमारे पास चार रो और दो कॉलम है और उसमें एक से आठ तक के डेटा को अरेंज करना है। तो देखिए ये कमांड हमने लिखा और जब हम इसको हम आर पे एग्जीक्यूट करेंगे तो देखिए हमारे पास कुछ ऐसा आउटकम आएगा। तो देखिए यहाँ पे कितनी रोज़ हो गई, एक, दो और तीन और चार। इसको हम कह सकते हैं R one, R two, R three और आर फोर. कॉलम्स कितने हो गए, एक और ये दो, इनको हम कह सकते हैं सी वन और सी टू। अब इसके साथ में आपको एक बात पर ध्यान देना है कि आपने यहाँ पे आठ वैल्यूज़ दी थी। ये आठ वैल्यूज़ इस मैट्रिक्स के अंदर किस प्रकार से अरेंज हुई हैं। आप देखिए पहली वैल्यू आपकी आई वन, उसके बाद उसी कॉलम में अगले स्थान पर अगली वैल्यू आ गई दो, उसके बाद अगले स्थान पर वैल्यू आ गई तीन, उसके बाद उसी कॉलम में अगले स्थान पर वैल्यू आ गई चार। अब उसके बाद जब इस इसने अपने कॉलम को बदल दिया और ये दूसरे कॉलम पर आ गई और फिर इसने यहाँ पे पाँच वैल्यू को एंटर कर दिया, पाँच के बाद में उसी कॉलम में फिर वो छः वैल्यू पे आ गई और फिर वो सात वैल्यू पे आ गई और फिर वो आठ वैल्यू पे आ गई। तो अर्थात आप अगर देखिए आपने क्या किया, आपका ये जो डेटा था ये कॉलम वाइज अरेंज हो गया। अब एक सवाल तो आपके दिमाग में ये अवश्य आएगा कि इसी डेटा को अगर मुझको रो वाइज अरेंज करना है तो कैसे किए। ठीक है, हम उसके बारे में अभी आगे आने वाली स्लाइड्स में बात करेंगे। अब हम आपको यहाँ पे इन ऑपरेशंस को आपको आर कंसोल में करके दिखाना चाहेंगे, लेकिन आप अब तो आपने समझ लिया है कि मैट्रिक्स ऑपरेशन में आपके पास तीन ये आवश्यक पैरामीटर्स हैं, एन रो, एन कॉल और डेटा, जो आपको number of rows, number of columns और जो उस मैट्रिक्स में डेटा एंटर करना है उसके बारे में बता रहे हैं क्रमशः। राइट। और ये आपने देखा है कि, कि ये जो आपका डेटा हो रहा है ये आपका कॉलम वाइज यहाँ पर एंटर हो रहा है। राइट। तो अब हम सबसे पहले आपको इस ऑपरेशन को यहाँ पर करके दिखाते हैं और हम इस कमांड को मैट्रिक्स यहाँ पर हमारे पास है n row equal to four, n col equal to two और डेटा is equal to one से एट, ये मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है और इसको हम देखिए एंटर करते हैं। तो अब देखिए आपका x कैसा आ गया, ऐसा आ गया, वन टू थ्री फोर then पाँच छः सात आठ, मतलब कि डेटा आपका कॉलम वाइज यहाँ पर अरेंज हो गया।
राइट। अब दूसरा सवाल आता है कि इस मैट्रिक्स में अगर मुझको किसी पर्टिकुलर न्यूमेरिकल वैल्यू को या किसी पर्टिकुलर डेटा को जो एक कोई दी हुई लोकेशन पर है उसको हम बाहर निकालना चाहते हैं या उसको हम एक्सेस करना चाहते हैं तो उसको किस तरीके से किया जाए। तो किसी भी डेटा वैल्यू को एक्सेस करने के लिए हमारा आर में कमांड होता है, सबसे पहले हम मैट्रिक्स का नाम दे देंगे। जैसे मैंने यहाँ पे मैट्रिक्स का नाम दिया हुआ है एक्स, और उसके साथ में हम देखिए यहाँ पर स्क्वायर ब्रैकेट लगाएंगे और यहाँ पे हम सबसे पहले लिख देंगे उस रो संख्या और उसके बाद जो भी उसकी है कॉलम संख्या, और इसको हम स्क्वायर ब्रैकेट से बंद कर देंगे। तो इससे क्या होगा कि जिस रो और जिस कॉलम की संख्या यहाँ पे दी होगी वहाँ पर हमारा जो भी वैल्यू स्थित होगी वो हमको मिल जाएगी। अब कैसे उदाहरण के लिए अगर हम कहें यहाँ पर कि अगर हम लिखते हैं यहाँ पर मान लीजिए एक्स से तीन कॉमा दो, अब इसका क्या क्या मतलब हुआ कि हमको पहले रो संख्या तीन पर आना है, तो रो संख्या आपकी क्या हो गई, तीन, ये आपकी हो गई, और उसके बाद कॉलम संख्या क्या है, दो, कॉलम संख्या आपकी हो गई ये। तो अब आप ये देखेंगे कि इन दोनों लाइन के इंटरसेक्शन पर क्या वैल्यू आई है, सात। तो अगर आप यहाँ पर आर कंसोल में टाइप करेंगे x और स्क्वायर ब्रैकेट में तीन कॉमा दो, तो ये इसकी वैल्यू आ जाएगी सात, जो ये इस वैल्यू को यहाँ पर दिखाने की कोशिश कर रही है। साथ ही आपको यहाँ पे एक बात और पता चलेगी, कुछ लेक्चर्स पहले हमने बात करी थी कि हमारे पास गणित में तो तीन तरह के ब्रैकेट होते हैं गणित की कंपटीशन करने के लिए, ऐसे स्मॉल ब्रैकेट, कर्ली ब्रैकेट और स्क्वायर ब्रैकेट। लेकिन हमारे पास आर सॉफ्टवेयर में हम इन तीन ब्रैकेट्स का इस्तेमाल अलग-अलग जगह पर करते हैं। तो यहाँ पे आपने देखा कि हम यहाँ पर स्क्वायर ब्रैकेट का इस्तेमाल कर रहे हैं, देखिए तो स्क्वायर ब्रैकेट का एड्रेस हमने यहाँ पर इस्तेमाल किया है मैट्रिक्स के अंदर किसी वैल्यू का एड्रेस इंडिकेट करने के लिए। तो उस वक्त मैंने आपको बताया था कि हमारे जो कर्ली ब्रैकेट और स्क्वायर ब्रैकेट के क्या-क्या रोल्स होते हैं, क्या-क्या फंक्शंस होते हैं, वो हम आपको आगे आने वाले समय में बताएंगे। तो आज मैंने आपको देखिए पहली बार इस स्क्वायर ब्रैकेट का भी क्या इस्तेमाल होता है उसके बारे में बताया है, राइट। अब हम आपको ज़रा सा ये ऑपरेशन पहले आर सॉफ्टवेयर में करके दिखा दें। तो जैसे कि आप अगर यहाँ पर देखिए, अगर मैंने लिखा x से फोर कॉमा वन, अब इसका मतलब क्या हुआ, फोर्थ रो, चौथी रो और पहला कॉलम। तो यहाँ पे इनके इंटरसेक्शन पे कौन सी वैल्यू आई, चार। अब आप जब इंटर करेंगे तो देखिए आ गया चार। उसी तरीके से आप अगर यहाँ पर इंटर करिए, अगर, अगर आप x दो कॉमा एक, तो देखिए क्या आ जाएगा, दूसरी रो और पहला कॉलम, तो ये वैल्यू क्या आ जाएगी दो। अगर आप इंटर करिए तो देखिए आ गई दो। अब आपने यहाँ पे कर दिया, लिख दिया x दो कॉमा चार। अब आपको क्या उम्मीद है कि यहाँ पर क्या वैल्यू आएगी, चलिए एंटर करते हैं। देखिए ये आ गया एरर। ये क्यों आ गया एरर? आपने यहाँ पे कहा x में दूसरी रो और चौथा कॉलम, लेकिन आप देखेंगे कि यहाँ पर आपके पास कितने कॉलम है, एक और दो। तो जब दो ही कॉलम है तो चौथे कॉलम की वैल्यू आपको यहाँ पर कैसे मिल जाएगी? और इसीलिए आर में मैसेज आ रहा है सबस्क्रिप्ट आउट ऑफ बाउंड, अर्थात जो आपने कॉलम को दिखाने के लिए सबस्क्रिप्ट दी हुई है, जो आपकी वैल्यू है चार, वह आपकी एक्स मैट्रिक्स की में जो कॉलम्स की संख्या है उससे बाहर है। तो ये इसका मतलब होता है और इसके द्वारा आप इन चीज़ों का यहाँ पर आप हैंडल कर सकते हैं। ओके, अब हम आपको देखिए कुछ और एस्पेक्ट के बारे में बताने की कोशिश करते हैं। जैसा मैंने अभी आपको इस मैट्रिक्स में जो हमारा डेटा होता है उसको हम रो और कॉलम वाइज कैसे अरेंज करें उसके बारे में बात करी थी। तो अब अगर हम आपको यहाँ पे ये बताने की कोशिश करें कि ये आप कैसे कंट्रोल कर सकते हैं कि डेटा आपका रो वाइज अरेंज होना चाहिए या कॉलम वाइज, ये बात यहाँ पे बताने की कोशिश करते हैं। तो देखिए हम आप यहाँ पर यही मैट्रिक्स जो हमने पहले ली थी उसी को लेते हैं। तो ये मैट्रिक्स तो आपने ये देख ली है, ये आपकी यही वाली तो मैट्रिक्स है। और यहाँ पर आपने देखिए डेटा को कैसे अरेंज किया है, कॉलम वाइज। देखिए अब यहाँ पर अगर आपको ये कंट्रोल करना है कि आपका डेटा कॉलम वाइज होना चाहिए या रो वाइज होना चाहिए, उसके लिए हमारे पास एक और पैरामीटर होता है by row, B Y R O W, सब कुछ हमारा लोअर केस अल्फ़ाबेट्स में रहेगा। ये बाई रो जो हमारा होता है ये हमारा एक लॉजिकल वेरिएबल होता है। तो लॉजिकल वेरिएबल है तो इसके हमारे दो उत्तर हो सकते हैं, ट्रू और फॉल्स। अब जरा सा आप इसका मतलब समझने की कोशिश करिए एक जो सामान्य भाषा में। मैं हरदम कहता हूँ कि जो भी आपके इसके आर के कमांड्स हैं आप उसको सामान्य भाषा में अगर समझने की कोशिश करेंगे तो आपके दिमाग में बहुत आसानी से बैठ जाएंगे। यहाँ पर मैंने क्या लिखा है, by row equal to false, अर्थात कि हम अपने इस मैट्रिक्स को इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं कि इसके अंदर जो डेटा हमारा अरेंज होना है वह बाई रो होगा। यह स्टेटमेंट रॉन्ग है, फॉल्स है, गलत है।
अर्थात यह डेटा रो वाइज अरेंज नहीं होगा। अब जब हमारा डेटा रो वाइज अरेंज नहीं होगा तो कैसे होगा? दो ही तो ऑप्शन है, या तो रो वाइज और या कॉलम वाइज। तो यह डेटा हमारा ऑटोमेटिकली कॉलम वाइज अरेंज हो जाएगा। तो आप देखेंगे जब इसका हमारा आउटपुट आता है तो एक ही कॉलम वाइज है वन टू थ्री फोर, इसके बाद में ये ऊपर आ गया, फिर पाँच छः सात आठ। लेकिन जो बात आपको यहाँ पर ध्यान देनी है वह ये है कि जब हमने यहाँ पर कमांड में बाई रो के बारे में कुछ नहीं लिखा था और दूसरे वाले कमांड में by row equal to false लिखा है तो दोनों का आउटकम समान आ रहा है। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर हम बाई रो के बारे में अपने प्रोग्राम में कोई इंफॉर्मेशन नहीं देते हैं तो आर बाई डिफ़ॉल्ट उसको फॉल्स मान लेता है, अर्थात वह डिफ़ॉल्ट तरीके से उस डेटा को कॉलम वाइज ही अरेंज करेगा जब तक कि आप उसको यहाँ पे by row equal to true ना कर दें। तो अगर आपको अपने डेटा को अगर रो वाइज एंटर करना है तो आपको उसी कमांड में जो आपने अभी लिया है वहाँ पर आप कर दीजिए by row equal to true, अर्थात जो हमारा डेटा है वो हमारा रो वाइज अरेंज होना चाहिए। तो इस केसेस में आप क्या देखेंगे, इसमें क्या होगा, आपकी पहली वैल्यू आ गई वन, इसके बाद ये पहले ही रो में गया और दूसरे कॉलम में उसने जो दूसरी वैल्यू है उसको असाइन कर दिया। तो पहली ही रो में एक और दो दोनों वैल्यूज असाइन हो गई। फिर ये इसकी हमारी रो चेंज होगी और ये हमारी दूसरी रो में आएगा और उसके बाद में जो जो अगली वैल्यू है उसको यहाँ पे असाइन करेगा जो है हमारी तीन। उसके बाद हम ये फिर से उसी रो में आएगा और जो हमारी अगली वैल्यू है चार उसको असाइन करेगा, असाइन करके फिर ये लौटेगा जो अगली रो है और वहाँ पे अगली वैल्यू को असाइन करेगा पाँच। उसके बाद में उसी रो में आगे बढ़ेगा और जो अगली वैल्यू को असाइन करेगा छः और फिर से लौट करके अगली रो में आएगा, वहाँ पर अगली वैल्यू असाइन करेगा सात और उसके बाद में उसी रो में अंतिम वैल्यू को असाइन करेगा आठ। तो आप अगर देखेंगे ये जो हमारा ऑपरेशन कुछ ऐसे चल रहा है, राइट, ऐसे करके, तो ये हमारा ऑपरेशन क्या है, रो वाइज। और अगर कॉलम वाइज होता है तो कैसे होता है, पहले डेटा ऐसे आता है कॉलम वाइज, फिर ऊपर जाता है, फिर घूम करके अगले कॉलम में आता है और फिर से घूम करके अगले कॉलम में आता है, ऐसे करके। तो तो अब आपके पास जो बात समझने के लिए है वह ये है कि अगर आपको अपना डेटा कॉलम वाइज एंटर करना है देन आप चाहें तो बाई रो के बारे में लिखें तो आप लिखिए by row equal to false, और अगर कुछ नहीं लिखते हैं तो भी हमारा ऑटोमेटिकली बाई डिफ़ॉल्ट डेटा हमारा कॉलम वाइज अरेंज होगा। और अगर आप लिखते हैं by row equal to true then हमारा डेटा रो वाइज अरेंज होगा।
ओके, अब देखिए यही काम मैंने आपको यहाँ पे स्क्रीनशॉट में करके दिखाया है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे बाई रो के बारे में कुछ नहीं लिखा है और यहाँ पे बाई रो के बारे में लिखा हुआ है ट्रू। तो देखिए ये आपको यहाँ से कॉलम वाइज अरेंज कर रहा है और ये आपको रो वाइज अरेंज कर रहा है। अब चलिए इसी ऑपरेशन को ज़रा हम आपको आर कंसोल में करके दिखाते हैं कि ये किस प्रकार से कार्य करेगा। तो देखिए ये तो आपने यहाँ पे अपनी एक्स मैट्रिक्स को देखिए ये डिफाइन किया हुआ था, ये आपकी कैसे आ गई ऐसे। अब इसी कमांड में हम ज़रा सा यहाँ पर ऐड करते हैं by row equal to false. तो देखिए क्या हो गया, आपकी ये वाला आउटपुट और ये वाला आउटपुट दोनों आपके सेम आ गए, अर्थात कि इसका जो डिफ़ॉल्ट ऑप्शन हमारा बाई रो का है वो है फॉल्स। अब हम इसी में काम करते हैं, हम इस फॉल्स की जगह करते हैं ट्रू और इसको ज़रा हम इस मैट्रिक्स का नाम भी बदल लेते हैं वाई। अब देखते हैं कि वाई का आउटपुट क्या आया। अब आप देखिए वाई का आउटपुट आपका बदल गया, ये हो गया one two three four five six और सेवन एट, राइट। तो ये देखिए ये आपके कंट्रोल में है कि आप किस प्रकार से अपने डेटा की एंट्री को करना चाहते हैं। अब जब हमारा कोई डेटा अगर एंटर हो जाता है किसी मैट्रिक्स में तो उसके पास हम कुछ इन्फॉर्मेशन होती है जो हम निकालना चाहेंगे। अगर हमारे पास कोई कहीं से कोई मैट्रिक्स आ गई और हमको उसकी जो इंफॉर्मेशन है, अर्थात जैसे कि उसमें कितनी रोज़ हैं, कितने कॉलम्स हैं, उसका मोड क्या है इत्यादि, इस तरह की इंफॉर्मेशन अगर निकालनी है तो उसको कैसे निकाला जाए। तो उदाहरण के लिए हम अपनी इसी मैट्रिक्स को यहाँ पर लेते हैं जो हमने ली है एक्स मैट्रिक्स, जिसमें फोर रोज़, दो कॉलम और एक से आठ तक की वैल्यूज़ को दिया गया है कॉलम वाइज। देखिए आपका ये है, राइट। और इसी मैट्रिक्स में हम ज़रा से इसमें अगर हमको ये मैट्रिक्स खाली दी हुई है, इसकी हम dimension, number of rows, number of columns निकालते हैं। तो इस मैट्रिक्स की डायमेंशन अर्थात नंबर ऑफ रोज़ और नंबर ऑफ कॉलम्स को एक साथ निकालने के लिए हमारे पास कमांड होता है डिम, डी I am, सब कुछ लोअर केस अल्फ़ाबेट्स में, और पैरेंथेसिस में हम इस मैट्रिक्स का नाम लिख देंगे तो हमारा कुछ देखिए आउटकम ऐसा आ जाएगा फोर टू, अर्थात इसका हमारा पैटर्न है वो ये है, पहले लिखी है रो और उसके बाद लिखा हुआ है कॉलम। Then उसके बाद में अगर हमको इस मैट्रिक्स की खाली रोज़ पता करनी है तो हमारा कमांड होता है N row, N R O W, और पैरेंथेसिस में हम लिख देंगे एक्स तो हमको इस एक्स मैट्रिक्स की में कितनी रोज़ हैं वो पता चल जाएगा, इसका उत्तर आ जाएगा चार। और अगर हमको अपनी मैट्रिक्स में नंबर ऑफ़ कॉलम्स को निकालना है तो हमारा कमांड होता है N C O L N col और पैरेंथेसिस में हम लिख देंगे उस मैट्रिक्स का नाम। तो अगर हम लिखेंगे यहाँ पे एन कॉल एक्स तो इसका उत्तर मिलेगा दो। इसका मतलब है कि इस मैट्रिक्स के अंदर दो कॉलम्स हैं, राइट। उसी तरीके से अगर हमको इस मैट्रिक्स का मोड निकालना है, आपको याद होगा हम लोगों ने कुछ लेक्चर्स पहले मोड के बारे में बात करी थी कि मोड हमारे न्यूमरिक होते हैं, कैरेक्टर होते हैं। और ध्यान रखिएगा कि हम यहाँ पे स्टैटिस्टिकल मोड की बात नहीं कर रहे हैं जो हमारा मीन मीडियन मोड वाला मोड होता है, राइट। तो अगर आपको इस मैट्रिक्स का मोड निकालना है तो आप ये देखेंगे ये हमारा क्या है, न्यूमरिक नंबर। इसमें सारे सारे तो आपके वैल्यूज़ आपने जो दी हैं वो सब न्यूमरिक ही तो हैं। और उसी तरह से आपको अगर इस मैट्रिक्स के जो एट्रीब्यूट्स होते हैं उनके बारे में पता करना है तो हमारा कमांड होता है एट्रीब्यूट्स और पैरेंथेसिस में आप उस मैट्रिक्स का नाम लिख दीजिए। तो इसकी स्पेलिंग होती है A double T R I B U T E S और पैरेंथेसिस में आप लिख दिए मैट्रिक्स का नाम एक्स, तो आपको देखिए कुछ ऐसा उत्तर मिल जाएगा जहाँ पे लिखा हुआ है फोर टू। इससे आपको इस जो मैट्रिक्स के जो एट्रीब्यूट्स हैं उनके बारे में पता चल जाएगा। तो चलिए आगे बढ़ने के पहले मैं आपको इन ऑपरेशन को यहाँ पर हम आपको करके दिखा देते हैं। तो जैसे कि अगर हम यहाँ पे ले लें y के बारे में, चलिए बात करते हैं। Y हमने अभी डिफाइन करी थी, तो y में अगर आपको देखिए निकालना है डायमेंशन ऑफ y, तो क्या हो जाएगा फोर टू, अर्थात इस y matrix में आपके चार रो और दो कॉलम्स हैं। आपको अगर यहाँ पे इसकी खाली नंबर ऑफ रोज़ को पता करना है तो आपका दी एन रो वाई उत्तर आ जाएगा चार। और अगर आपको इसके नंबर ऑफ कॉलम्स निकालने हैं तो आपका दिए एन कॉल, इसका उत्तर आ जाएगा दो। और अगर आपको इसका मोड निकालना है तो मोड में आपका दिए मोड ऑफ वाई, मोड और पैरेंथेसिस में लिख दिए वाई, ये आ जाएगा न्यूमरिक। और अगर आपको इसके एट्रीब्यूट्स निकालने हैं तो आपका दिए attributes A double T R I B U T E S और ब्रैकेट में कर दीजिए वाई, देखिए आ जाएगा फोर और टू, अर्थात इसमें फोर रोज और दो कॉलम्स हैं। तो आपने देखा कि इस आर में इस मैट्रिक्स और उसके मैट्रिक्स के बारे में जो भी इंफॉर्मेशन होती है उसको निकालना बहुत कठिन नहीं होता है। अब इस मैट्रिक्स के ऑपरेशन में बहुत सारी इंफॉर्मेशन और भी होती, बहुत सारे कमांड्स होते हैं, लेकिन मैं आपको इसके बारे में सजेस्ट करूँगा कि आप एक बार हेल्प मैट्रिक्स में ज़रूर देखने की कोशिश करिए और आप टाइप करिए हेल्प और डबल कोट्स के अंदर टाइप करिए मैट्रिक्स। आपको देखिए इसके बारे में सारा डिटेल यहाँ पर मिल जाएगा, एज मैट्रिक्स, इस मैट्रिक्स। अब ये देखिए यहाँ पे उदाहरण के लिए मैंने आपको यहाँ पे एज मैट्रिक्स या इस मैट्रिक्स के बारे में कुछ नहीं बताया, लेकिन हम एज और इस वाले जो ऑपरेशंस हैं वो हम पहले बहुत बार कर चुके हैं, जहाँ पे हम लोगों ने as dot numeric, is dot character इत्यादि तरह के ऑपरेशन करे थे। अगर आपने उनको ठीक से समझा हुआ है तो आपको नहीं लगता है कि अगर आप यहाँ पे लिखा हुआ एज डॉट मैट्रिक्स या इस डॉट मैट्रिक्स, इसको देख करके आपको नहीं समझ में आएगा कि यहाँ पे हमको क्या करना है और इससे हमको क्या आउटकम मिलने वाला है, राइट। तो इसलिए मैंने ये सारी इन्फॉर्मेशन खाली जो हमारे हेल्प के अंदर आर में दिया होता है वहाँ से खाली कॉपी करी है, लेकिन आपको दिखाने के लिए। और लेकिन मैं आपको ये रिक्वेस्ट करूँगा कि आप इन इस हेल्प के अंदर जा कर के पढ़िए और मैट्रिक्स के अंदर जो जो भी और हमारे ऑप्शन दिए हुए हैं उनको समझने की कोशिश करिए। देखिए इसमें हर सारे सारे इन्फॉर्मेशन आपको दी है, N row, N col, is matrix, as matrix इत्यादि इत्यादि। और देखिए सारे सारे रेफरेंसेस आपको यहाँ पे दिए हुए हैं, सारे उदाहरण दिए हुए हैं आपको देखिए यहाँ पर। ओके, तो अब हम यहाँ पर इस लेक्चर में यहाँ पर रुकते हैं। और यह लेक्चर छोटा और क्रिस्प था। छोटा तो इस सेंस में था कि इसमें जो हमने कंटेंट्स कवर किए हैं वो बहुत कम है, लेकिन मेरे दिमाग में ये था कि मैं पहली बार चूँकि मैट्रिक्स को आपके सामने इंट्रोड्यूस कर रहा हूँ तो यह बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप थोड़ा सा समय निकाल करके इस मैट्रिक्स को को आर में एग्जीक्यूट करके आप उसको अपने दिमाग में बैठाने की ज़रूर कोशिश करिए। उसके जो हमारे अवयव होते हैं N row, N col, data, by row इत्यादि, इसके अलावा और क्या-क्या होता है उसको एक बार पढ़ने की कोशिश करिए और उसको समझने की कोशिश करिए। ये चीज़ें बहुत डिफ़िकल्ट नहीं है, ये सिर्फ आपको खाली एक बार अपने दिमाग में बैठाना है कि इनके ऑपरेशंस क्या-क्या हो रहे हैं। और इसके साथ में हमारे पास इनके बहुत सारे और भी ऑपरेशंस होते हैं जो हमारे मैट्रिक्स के नियमों का पालन करते हुए होते हैं। तो उन ऑपरेशंस को हम आगे आने वाले कई लेक्चर्स में आपको बताने की कोशिश करेंगे। और जैसा मैंने कहा था कि हम आपको खाली जो भी इम्पोर्टेंट ऑपरेशंस हैं उनके बारे में बताएंगे। उसके अलावा मैं ये आप पे छोड़ दूंगा कि आप इस मैट्रिक्स थ्योरी को आर में कहाँ तक सीखना चाहते हैं। तो आप इसकी प्रैक्टिस करिए और हम आपको अगले लेक्चर में फिर से मिलने आएंगे। तब तक के लिए गुड बाय।